Drishti IAS के डेली करंट न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। डेली करंट न्यूज में चर्चा का विषय है मकाक की एक नई प्रजाति की खोज। Zoological Survey of India यानी ZSI के वैज्ञानिकों ने मकाक की एक नई प्रजाति की खोज की है। यह पश्चिमी और मध्य अरुणाचल प्रदेश में खोजा गया है। उनका अध्ययन मॉलिक्यूलर फाइलोजेनेटिक्स एंड इवोल्यूशन के नवीनतम संस्करण में प्रकाशित किया गया है। वैज्ञानिकों ने इस प्रजाति का नाम सेला मकाक यानी मकाक सेलाई रखा है। इसका नाम पश्चिमी अरुणाचल प्रदेश में दिरांग और तवांग शहरों के बीच स्थित सेला पर्वत दर्रे के नाम पर रखा गया है। इसका नाम इसलिए रखा गया है क्योंकि यह प्रजाति भौगोलिक रूप से अरुणाचल मकाक से लगभग दो मिलियन वर्षों से सेला दर्रे के कारण अलग है। वैज्ञानिकों ने इस प्रजाति का विस्तृत फाइलोजेनेटिक विश्लेषण किया। गौरतलब है कि फाइलोजेनेटिक विश्लेषण एक सामान्य पूर्वज से विकसित एक प्रजाति के विकासवादी विकास का अध्ययन है। जान लेते हैं सेला मकाक या एम सेलाई के बारे में। यह मकाक के सिनिका प्रजाति समूह के अंतर्गत आता है। यह आनुवंशिक रूप से अरुणाचल मकाक के करीब है। इसमें एक भारी निर्माण आकार और लंबे पृष्ठीय शरीर के बाल हैं। इसकी पूंछ अरुणाचल मकाक से भी लंबी होती है। इसका पीला चेहरा और एक भूरा कोट है और यह एक लुप्त प्राय प्रजाति है।